हेलो गाइस, स्वागत है आपका Apna College में। और आज हम लेने वाले हैं strings के कुछ सवाल जो कि हैं बेसिक से, लेकिन अपने जो बेस बनाना होता है उसको इम्प्रूव करने के लिए, उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए वो करने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो पहला सवाल है कि आपको अगर कोई स्ट्रिंग दे रखी है, ठीक है, और उस स्ट्रिंग में कैपिटल केस के भी कैरेक्टर्स हैं और लोअर केस के भी, सॉरी अपर केस के भी कैरेक्टर्स हैं और लोअर केस के भी कैरेक्टर्स हैं। अब आपको उस पूरी स्ट्रिंग को अपर केस में कन्वर्ट करना है या फिर उस पूरी स्ट्रिंग को लोअर केस में कन्वर्ट करना है, वो कैसे करते करेंगे वो हम देखने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ठीक है यार, अगर मेरी स्ट्रिंग है और मेरे को पता है स्ट्रिंग कैसे डिक्लेयर करते हैं, स्ट्रिंग एस टी आर है ना, और इनिशियली मैंने ले लिया कुछ भी, है ना, और इसमें मेरे को पता है सारे लोअर केस के कैरेक्टर हैं। अब मेरे को इसको सबको अपर केस में करना है, ठीक है, तो मुझे पता होना चाहिए कि आस्की वैल्यू क्या है या difference in capital upper case and lower case character क्या है, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं कैसे देखते हैं उसे। तो सी आउट अगर मैं करके देखूं कि ये मेरा लोअर केस का कैरेक्टर है, माइनस अगर मैं अपर केस के कैरेक्टर में से इसे सब्ट्रैक्ट कर दूं, राइट, तो मेरी क्या वैल्यू आएगी। Let's save it, run it. तो जैसे कि हम देख सकते हैं हमारी 32 वैल्यू आई है, यानी जो मेरा स्मॉल ए है वो कैपिटल ए से 32 आगे है, राइट। तो अगर मेरे को इस स्ट्रिंग को लोअर केस में कन्वर्ट करना है, सॉरी अपर केस में कन्वर्ट करना है, तो हम क्या करेंगे? तो सबसे पहले लिखते हैं कन्वर्ट अपर केस, ठीक है। तो उसके लिए मुझे कुछ नहीं करना, मुझे पता है कि भाई जो लोअर केस है वो 32 आगे है, तो मेरे को उसे 32 पीछे खींच देना है हर किसी कैरेक्टर को जो भी लोअर केस में है। So for int i equals to 0, i less than S T R dot size, अब हमें पता है डॉट साइज फंक्शन उसका लेंथ दे देता है, and i plus plus. So if मेरा एस टी आर ऑफ आई यानी कोई भी कैरेक्टर स्ट्रिंग का is greater than equals to A, है ना, and is less than equals to Z, basically A to Z में है लोअर केस वाले, तो अपन काम करेंगे उस पर। तो हम क्या कर देंगे सिंपली कि S T R of I minus equals to thirty two, right, और सिंपली फिर अपनी एस टी आर प्रिंट करा देंगे, C out S T R, let's save it, run it. तो जैसे कि हम देख सकते हैं हमारी जो स्ट्रिंग थी वो कैपिटलाइज होकर हमारे पास आ चुकी है, राइट। और अब हमें इसी स्ट्रिंग को लोअर केस में करना हो तो हम इसका उल्टा प्रोसेस कर देंगे। जो हमने minus equal to thirty two किया है इस बार, उसमें हम plus equal to thirty two कर देंगे। सो कन्वर्ट टू लोअर केस कैसे करेंगे, उसके लिए for int i equals to zero, i less than S T R dot size, I plus plus, right. और हम चेक करेंगे क्या ये कैपिटल कैरेक्टर्स के बीच में तो नहीं है। So if S T R of I is greater than equals to capital A and is less than equals to capital Z, right. So हम इसमें ऑपरेशन लगाएंगे कैपिटल जेड, तो हम क्या कर देंगे S T R of I plus equals to thirty two, right. और अब हमारी स्ट्रिंग लोअर केस में आ गई होगी, इसको आउटपुट करा लेते हैं। So C out S T R and L, let's save it, run it. So एक एंडल दे देते हैं जिससे कि हमें डिस्टिंग्विश हो जाए आसानी से। सो जैसे कि हमने देखा हमारी लोअर केस की स्ट्रिंग अपर केस में कन्वर्ट हो गई और अपर केस की स्ट्रिंग लोअर केस में कन्वर्ट हो गई। सो ये तो हमने एक चीज़ सीख ली, हाँ भाई lower case to upper case and upper case to lower case. लेकिन अगर मैं सोचूं यार कोई ऐसा इनबिल्ट फंक्शन मुझे मिल जाए strings में जो ये काम डायरेक्टली कर दे, ठीक है, सो वो अब हम देखने वाले हैं। सो उसके लिए सबसे पहले हमें स्ट्रिंग इनपुट लेना पड़ेगा। स्ट्रिंग इनपुट नहीं, हम सीधे डिक्लेयर ही कर लेते हैं कोई स्ट्रिंग, ठीक है। सो ये मेरी कोई लोअर केस स्ट्रिंग है, ठीक है। इसको सबसे पहले हम अपर केस में ट्रांसफॉर्म करेंगे, ठीक है। सो उसके लिए फंक्शन का नाम भी ट्रांसफॉर्म है, ठीक है, और उसके जो आर्गूमेंट होते हैं वो देखते हैं हम क्या लेंगे। तो ट्रांसफॉर्म, सो इसमें सबसे पहले हम पूरी स्ट्रिंग पास करते हैं, और स्ट्रिंग पास करने के लिए मैं अगर दो पैरामीटर पास कर दूं, उसका बिगिनिंग कैरेक्टर और उसका सॉरी बिगिनिंग आइटरेटर और एंडिंग आइटरेटर, तो वो पूरी स्ट्रिंग ले लेगा, है ना। तो एस डॉट बिगिन, अब पूरी स्ट्रिंग पास हो गई। अब मेरे को ये बताना पड़ेगा कि भाई कहाँ से तुझे इसको कैपिटलाइज करना, यानी अपर केस में कन्वर्ट करना शुरू करना है। तो उसके लिए एक और चीज़ हम देंगे एस डॉट बिगिन, कि भाई मेरे को बिगिनिंग से ही स्टार्ट करना है और मेरे को किस में कन्वर्ट करना है, अपर केस में। तो अब उसको हम ऐसे लिखते हैं colon colon to upper, right. So ये मेरे को एस टी आर को ही मेरी, मेरी सॉरी एस जो स्ट्रिंग है उसको ही अपर केस में कन्वर्ट करके दे देगा। सो एक बार इसे आउटपुट करा के देखते हैं, C out S and L, let's save it, run it. तो जैसे कि हमने देखा हमारी स्ट्रिंग अपर केस में आ चुकी है। अब इसी अपर केस स्ट्रिंग को हम लोअर केस में भी ट्रांसफॉर्म कर देंगे, उसके लिए भी सेम फंक्शन है ट्रांसफॉर्म, और टू अपर की जगह हम इस बार टू लोअर लिख देंगे और अपनी बात बन जाएगी। ट्रांसफॉर्म एस डॉट बिगिन, पूरी स्ट्रिंग पास करनी है तो एस डॉट एंड, फिर हम फिर से क्या लिखेंगे, जहाँ से मुझे काम करना शुरू करना है एस डॉट बिगिन, और मेरे को क्या काम करना है टू लोअर में करना है इस बार। सो वो हमने दे दिया है। Let's output this, C out S and L, save it, run it. तो जैसे कि हमने देखा अब ये लोअर केस में आ गई है। सो क्वेश्चन सिंपल था लेकिन हमें आना चाहिए, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लेने वाले हैं वो है form the biggest number from the numeric string, ठीक है। सो अब एक न्यूमेरिक स्ट्रिंग गिवन होगी आपको, उसमें अलग-अलग नंबर्स होंगे, है ना। अब आपको उसमें से सबसे बड़ा नंबर बनाना है।
सो, थोड़ा सा सोचिए इस क्वेश्चन के बारे में, हम फिर डिस्कस करेंगे इसे। जिन्होंने सोच लिया बहुत बढ़िया, और जो नहीं सोच पाए उनके लिए हम हैं ही। सो, ये थोड़ा सा थोड़ा सॉर्ट से रिलेटेड है, है ना। अगर मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर दूं उन सारे नंबर्स को, है ना, तो मेरे पास मैक्सिमम नंबर आ जाएगा। अगर मेरे पास सपोज करो कोई नंबर है वन टू थ्री फोर, उसको मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर दूँ फोर थ्री टू वन, तो वही तो मैक्सिमम नंबर है, ठीक है। सो हम स्ट्रिंग लेते हैं, एक न्यूमेरिक स्ट्रिंग होने वाली है इस बार, ठीक है। सो ये कोई मेरा नंबर है। अब इसको मेरे को इसके कैरेक्टर्स को यूज़ करके ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है, तो हम सिंपली इसे सॉर्ट कर देंगे। सॉर्ट एस डॉट बिगिन। अब हमें सॉर्ट फंक्शन लिखना आता है, ये कैसे लिखते हैं कि सॉर्ट एस डॉट बिगिन और एंडिंग आइटरेटर देंगे एस डॉट एंड। और अब क्योंकि मुझे इसे डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो मेरे को एक और आर्गूमेंट पास करना पड़ेगा जो कि होता है ग्रेटर, है ना। तो greater int, so greater int की जगह ग्रेटर कैर भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सो ग्रेटर इंट हमने दे दिया है। Let's output this, cout s and l, let's save it, run it. तो जैसे कि हमने देखा हमें मैक्सिमम नंबर मिल गया है जो कि इस नंबर से बन सकता है, राइट। सो क्वेश्चन सिंपल था लेकिन मज़ा आया करने में, है ना, और मज़ा आना चाहिए हम कोई भी काम करें। सो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है कि आपको एक स्ट्रिंग दे रखी है, है ना। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को हटाते हैं। आपको एक स्ट्रिंग दे रखी है, उस स्ट्रिंग में जो मैक्सिमम टाइम्स कैरेक्टर अकर हो रहा है, है ना, वो मुझे आउटपुट करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम क्या कर सकते हैं कि हम एक ना काउंट अपना एरे रख सकते हैं। एक एरे लेंगे काउंट का छब्बीस साइज़ का, क्योंकि मेरे छब्बीस कैरेक्टर होते हैं, जीरो से मेरे छब्बीस कैरेक्टर हैं, और हर किसी कैरेक्टर का अगर मैंने काउंट पता कर लिया तो फिर तो मेरी कहानी सिंपल हो जाएगी। जिस कैरेक्टर काउंट सबसे ज़्यादा वो मैं आउटपुट कर दूंगा, है ना। और वो हम कैसे करेंगे, वो सिंपली हम एरे लगा के, सॉरी लूप लगा के कर लेंगे। सो, अब देखते हैं कैसे करते हैं, ठीक है। सो, हम स्ट्रिंग लेते हैं पहले, स्ट्रिंग एस इक्वल्स टू कुछ भी स्ट्रिंग ले ली मैंने, है ना। उसके बाद हमें क्या करना है, एक छब्बीस के साइज़ का एरे बनाना है, ठीक है। सो इंट काउंट उसका मैंने नाम रख लिया, या फिर फ्रीक्वेंसी रख लेते हैं कि भाई किस कैरेक्टर की कितनी फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी ऑफ छब्बीस, और इनिशियलाइज इसे करना है हमें जीरो से, ठीक है। For int I equals to zero, I less than छब्बीस, I plus plus, so frequency of I equals to twenty equals to zero. फिर उसके बाद हम अपनी पूरी स्ट्रिंग में आइटरेट करेंगे और हर किसी का जो काउंट होगा वो फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जाएंगे उसकी, ठीक है। So for int i equals to zero, i less than s dot size, i plus plus, frequency of S I minus A plus plus. ये, ये लाइन ध्यान से देखो, ये क्या है कि फ्रीक्वेंसी ऑफ क्या, एस आई माइनस ए क्या बताएगा। अगर मानिए मेरा एस आई कोई पर्टिकुलर कैरेक्टर ए है, है ना, सो ए माइनस ए जीरो हो जाएगा, तो जीरो इंडेक्स पे वो उसकी फ्रीक्वेंसी प्लस प्लस कर देगा, यानी इंक्रीज कर देगा। ऐसे अगर मेरा बी हुआ तो बी माइनस ए वन होता है, तो वन पे, वन इंडेक्स पे उसकी फ्रीक्वेंसी प्लस प्लस कर देगा। यानी जो मेरा आयत इंडेक्स है वो किसी कैरेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना, और थर्ड इंडेक्स मेरा किसको रिप्रेजेंट करेगा? जीरो कर रहा है ए को, वन कर रहा है बी को, टू कर रहा है सी को और थ्री करेगा डी को, ठीक है। सो ये हमने फ्रीक्वेंसी मेंटेन कर ली है। अब हमें सिंपली छब्बीस का लूप लगाना है और जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हुई वो स्टोर करके आउटपुट करना है। तो स्टोर करने के लिए हम दो वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे, कैर आंसर, है ना, कि आंसर मेरा क्या है, इनिशियली मैंने ए मान लिया, और इंट मैक्स फ्रीक्वेंसी, मतलब मैक्स फ्रीक्वेंसी क्या है उसको इनिशियली जीरो इनिशियलाइज कर लिया। सो अब छब्बीस का लूप लगाएंगे, for int I equals to zero, I less than twenty six, I plus plus, और if frequency of I is greater than max frequency, ठीक है, अगर वो करंट फ्रीक्वेंसी मेरी मैक्स फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा है तो मैं मैक्स फ्रीक्वेंसी में क्या अपडेट कर दूंगा, अपनी current frequency, frequency of I, है ना, अपडेट हो गया। अब वो कैरेक्टर कौन सा होगा जो इस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को मैप कर रहा होगा, वो होगा answer equals to I plus A, right. I plus A क्यों? क्योंकि यार जब जीरो ए को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना, और वन बी को, तो ऐसी मैंने आई प्लस ए लिख दिया क्योंकि अगर वो आई आयत कैरेक्टर है तभी तो वो ए और बी को रिप्रेजेंट कर रहा है। सो ये हमारा code बन गया। अब हमें सिंपली क्या आउटपुट करना है, अब हम इसमें दोनों चीज़ें आउटपुट करेंगे, सी आउट मैक्स एफ कि मेरी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी क्या है और वो कैरेक्टर कौन सा है वो भी हम आउटपुट करेंगे आंसर के द्वारा। So let's save it, run it. तो हम देख सकते हैं कि भाई हमारा मैक्सिमम फ्रीक्वेंट कैरेक्टर है एफ, ठीक है। अब कोई और भी हो सकता था लेकिन वो एफ हुआ क्योंकि वो सबसे पहला कैरेक्टर था जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है ए टू जी में। अगर मैं इसमें इक्वल्स टू कंडीशन डाल दूंगा तो क्या पता मुझे कुछ और भी मिल जाए। सो, लेकिन हमें और नहीं मिला क्योंकि और कोई कैरेक्टर इतना ज़्यादा है नहीं। तो थोड़ी स्ट्रिंग को चेंज करते हैं, डी करते हैं और डी हमने और बढ़ा दिया। सो, अब देखते हैं क्या आता है। सॉरी डी तो छोटा ही है, सो, इसको इक्वल टू हटा, हटा देते हैं। Let's run it. सो हमने देखा अब चार अकरेंस हो गई डी की और वो डी पहले था, डी आ गया, राइट। सो हमने आज बेसिक बेसिक सवाल देखे हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्योंकि यही हमारा बेस बिल्ड करते हैं किसके लिए, प्रोग्रामिंग के लिए, और ये coding इंटरव्यूज में कई बार पूछ लिए भी जाते हैं। सो I hope आपको सब चीज़ें समझ में आ गई है। ऐसी coding करते रहिए, अपनी coding स्किल्स को इंप्रूव करिए। Until next time, bye bye.